हेलो दोस्तों, all in one TET channel में आप सभी का स्वागत है। बहाली किसी भी कोटि में हो, वेतन तेरह हज़ार तीन सौ सत्तर, एक समान वेतन। छठे चरण की बहाली के तहत वेतन का खाका हुआ तैयार, तीनों कोटि में शिक्षकों को मिलेगा एक ही वेतन। दोस्तों ये अपडेट जो है मुजफ्फरपुर जिले से निकल कर आ रही है। दोस्तों देख सकते हैं, शिक्षकों की बहाली चाहे किसी भी कोटि में हो, वेतन अभी भी सभी को तेरह हज़ार तीन सौ सत्तर रुपये ही मिलेंगे। छठे चरण की बहाली में तीनों कोटि के शिक्षकों को एक ही वेतन मिलेगा। इस चरण के लिए शिक्षक बहाली की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। वहीं पे हाई स्कूल प्लस टू स्कूलों के लिए आवेदन लेने की प्रक्रिया जो है चल रही है। इस चरण में बहाल होने वाले अलग-अलग ग्रेड पे के शिक्षकों का वेतन क्या होगा, इसको लेकर इसे लेकर विभाग ने स्थिति स्पष्ट कर दी है। सरकार के नए नियम के तहत इन शिक्षकों को मिलने वाले वेतन पर उलझन भी खत्म हो गई है। इन शिक्षकों को दो साल तक ग्रेड पे नहीं मिलेगा। वहीं पे ग्रेड पे नहीं देने के नियम के तहत वेतनमान का खाका तैयार कर लिया गया है। दो साल के बाद मैट्रिक स्नातक अलग-अलग ग्रेड पे पर वेतनमान। डीपीओ स्थापना अब्दुल सलाम अंसारी ने बताया कि सरकार के नियम के तहत अभी जो भी शिक्षक बहाल होंगे उन्हें तेरह हज़ार तीन सौ सत्तर रुपये मिलेंगे, जिसमें बारह फीसदी महंगाई भत्ता जोड़ा जाएगा, चार से आठ फीसदी तक आवास भत्ता भी जुड़ेगा। दो साल के बाद मैट्रिक स्नातक एवं पीजी ट्रेंड का अलग-अलग ग्रेड पे मिलेगा। इसके तहत अठारह हज़ार पाँच सौ दस, उन्नीस हज़ार पाँच सौ चालीस और बीस हज़ार पाँच सौ साठ रुपये मिलेंगे। ये जो है मैट्रिक के लिए अठारह हज़ार पाँच सौ दस रुपये है, वहीं पे स्नातक के लिए उन्नीस हज़ार पाँच सौ चालीस रुपये हैं और पीजी के लिए बीस हज़ार पाँच सौ साठ रुपये मिलेंगे। डीपीओ ने कहा कि तेईस बिंदुओं पर वेतनमान सॉफ्टवेयर तैयार किया गया है। इसके तहत अलग-अलग लेवल के शिक्षक का वेतनमान तैयार किया गया है। वह अठारह तरह के वेतनमान का स्तर है, मगर यह दो साल बाद लागू होगा। वहीं पे दोस्तों मुजफ्फरपुर में जो वैकेंसी है one two five six two eight, उसकी बात करें तो चार हज़ार आठ सौ पंद्रह पद पर होगी बहाली। दोस्तों देख सकते हैं मुजफ्फरपुर जिले में शिक्षक बहाली के लिए जिले में कक्षा एक से आठ तक के लिए सीट तय कर दी गई है। कक्षा एक से पाँच तक के लिए चार हज़ार दो सौ उनहत्तर पद हैं। वहीं पे कक्षा छः से आठ के लिए पाँच सौ छियालीस पद है। कुल मिलाकर चार हज़ार आठ सौ पंद्रह कुल पद पर बहाली होने जा रही है। तो ये है महत्वपूर्ण अपडेट आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। दोस्तों अगर आप अपने चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बगल में बेल आइकन है उसको दबाइए और हो सके तो अपने दोस्तों में इसे शेयर भी कर दे। पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।